इस पात्र का महत्व हमारे जीवन में हम भली भाती जानते हैं गर्मी की रितु में ये हमारी प्यास बुजाता है शीतल जल को जैसे अम्रित बना कर हम तक सौपता है किन्तु इस पात्र को बनाया कैसे जाता है कैस प्रक्रिया के विशय में आपको ग्यात है सर्व प्रतम कुमार स्वयम के पैरों से माकी को गूथता है मचता है फिर उसके पश्यात उसे चाक पर चड़ाकर उसके पश्यात उसे चाक पर चड़ाकर घुमाता है फिर उसके उपर बाहर से प्राहर करता है और साथ ही भीतर से साहारा भी देता है। ताकि ये मटका टूटें। फिर अपनी ही बनाई रचना को जलती हुई भट्टी में छोड़ देता है कपने के ले। और उसके पश्चा शीतल जल देने वाला ये पात्र हमें प्राप्त होता है एक सर्वश्रेष्ट गुरू भी यही करता है सर्वप्रथम हमारे मन में छिपे संभावनाओं को निकालने के लिए हमें मठता है फिर कठोरता से हमें आतार देता उसी के साथ हमें सहारा भी देता और फिर उसके पश्चात परिक्षा की अगनी उस भट्टी में छोड़ देता जलने के लिए और तब जाके हमारा अस्तित्व बनता इसलिए यदि आपके गुरू कठोर हो तो उनसे कुपित ना होई उनसे क्रोधित ना होई क्योंकि वही वो कुमार है जो आपके जीवन के पात्र को एक सुन्दर सा आकार देंगे राधे राधे